हेलो नमस्कार, इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आई होप कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और अपने अपकमिंग एग्जामिनेशन के लिए प्रिपरेशन कर रहे होंगे। तो गाइस फाइनली IBPS RRB PO का रिजल्ट आ चुका है और जो कैंडिडेट सेलेक्ट हुए हैं फर्स्ट ऑफ ऑल उन सभी कैंडिडेट्स को मेरी ओर से लख लख बधाइयाँ। और जो कैंडिडेट थोड़े से मार्क्स से रह गए हैं तो गाइज़ वो उनका बहुत अच्छा एफर्ट था और उनको डीमोटिवेट नहीं होना है दोस्तों। यहाँ आप 80 परसेंट नाइन्टी परसेंट पे पहुँच चुके हो। अगर आप यहाँ से स्किप करते हो दोस्तों बैंक की प्रिपरेशन तो कहीं ना कहीं बहुत वास्ट कंडीशन हो जाएगी आपके लिए। आप जीरो परसेंट पे चले जाओगे अगर आप दूसरे कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करते हो। बैंक में आप दोस्तों 90 परसेंट आपकी प्रिपरेशन हो चुकी है। अगर थोड़ी सी प्रिपरेशन और अच्छी कर लोगे तो आगे बहुत सारे एग्जामिनेशन आने वाले हैं। एस बी आई क्लरिकल का नोटिफिकेशन अपकमिंग है, L I C W का नोटिफिकेशन आना है। उसके बाद तो दोस्तों अगस्त सितंबर में तो आई बी पी एस फिर अपना नोटिफिकेशन निकालेगा। तो कहीं ना कहीं दोस्तों बहुत अच्छी आपकी पोजीशन है अभी, जो कैंडिडेट एक दो मार्क्स से रह गए हैं और जो कैंडिडेट थोड़े से ज़्यादा मार्क्स से रह गए हैं कट ऑफ से, तो उनको थोड़ी सी अच्छी प्रिपरेशन करने की ज़रूरत है। और अब बात करते हैं दोस्तों इस रिज़र्व लिस्ट के बारे में कि रिज़र्व लिस्ट का जो कट ऑफ है जनरल कैटेगरी का कितना रहा है, ठीक है। और आप कमेंट बॉक्स में दोस्तों ज़रूर कमेंट कीजिएगा कि आपके मार्क्स कितने बन रहे हैं। अगर कट ऑफ से ज़्यादा मार्क्स हैं आपके तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा, और अगर कट ऑफ से कम मार्क्स भी हैं तो आप दोस्तों यहाँ पर ज़रूर कमेंट कीजिएगा, ठीक है। तो गाइज़ सबसे पहले बात करते हैं कि आंध्र प्रदेश में जो रिजर्व लिस्ट है जनरल कैटेगरी के लिए जो कट ऑफ है वो कट ऑफ है 50.88। आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों। इसका पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, वहाँ पर आप जुड़िए दोस्तों, इसका पीडीएफ आपको वहीं पर मिलेगा और टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। बात करें दोस्तों अरुणाचल प्रदेश स्टेट की तो 39.02 यहाँ पर रिजर्व लिस्ट के लिए कट ऑफ रही है दोस्तों। और आसाम स्टेट की जो कट ऑफ है रिजर्व लिस्ट की वो है 47.90। दोस्तों मैं यहाँ पर ओनली फॉर जनरल कैटेगरी की बात करूँगा। S C, S T, O B C और ई डब्ल्यू एस के जो कैंडिडेट्स हैं वो यहाँ पर साथ साथ में देखते चलिएगा कि उनका कितना कट ऑफ रहा है, ठीक है। बात करें अगर दोस्तों बिहार स्टेट की तो बिहार स्टेट में 51.10, ठीक है। अगर बात करें छत्तीसगढ़ की तो छत्तीसगढ़ में 48.30 कट ऑफ रही है दोस्तों। गुजरात स्टेट की जो कट ऑफ है जनरल कैटेगरी के लिए वो रही है 38.32 रिजर्व लिस्ट के लिए, ठीक है दोस्तों। बात करें हरियाणा की तो हरियाणा में दोस्तों 57.25 हर बार की तरह बहुत ज़्यादा कट ऑफ यहाँ पर देखने को मिली है। बात करें हिमाचल प्रदेश की तो हिमाचल प्रदेश में 53.38, जम्मू कश्मीर की अगर बात की जाए दोस्तों तो 58.65 यहाँ पर भी बहुत ज़्यादा हाई कट ऑफ रही है दोस्तों रिजर्व लिस्ट के लिए।
बात करें झारखंड की तो झारखंड में दोस्तों 53.25 आप यहाँ पर देख सकते हैं। थोड़ा सा इसको दोस्तों जूम कर लेते हैं ताकि अच्छी तरह से आपको दिखे। अगर बात करें दोस्तों महाराष्ट्र स्टेट, सॉरी दोस्तों, अगर बात करें मध्य प्रदेश स्टेट की तो 51.05, महाराष्ट्र स्टेट की अगर बात की जाए तो 48.28, ठीक है। बात करें अगर मणिपुर स्टेट की तो 45.90, अगर बात की जाए दोस्तों मेघालय की तो 41.20, और यहाँ पर दोस्तों मिज़ोरम और नागालैंड में नॉट अवेलेबल है रिजर्व लिस्ट के जो कैंडिडेट्स हैं उनके लिए। अगर बात की जाए दोस्तों ओडिशा स्टेट की तो ओडिशा में 54.92, बात करें पुडुचेरी में तो यहाँ पर भी नॉट अवेलेबल है। अगर दोस्तों बात करें पंजाब स्टेट की तो पंजाब स्टेट में जो कट ऑफ रहा है वो रहा है 54.60, बहुत ज़्यादा हाई कट ऑफ रही है दोस्तों यहाँ पर। राजस्थान स्टेट की बात करें तो यहाँ पर थोड़ा कम कट ऑफ रहा है 42.88। बात करें तमिलनाडु की तो तमिलनाडु में जो कट ऑफ रही है दोस्तों वो रही है आपकी 54 पॉइंट, सॉरी दोस्तों एक मिनट, 54.85, ठीक है। उसके बाद अगर तेलंगाना स्टेट की बात की जाए तो 49.18 यहाँ पर कट ऑफ रही। त्रिपुरा में कट ऑफ रही दोस्तों 48.5052 और उत्तर प्रदेश की कट ऑफ है 48.42, ज़्यादा गैप यहाँ पर दोस्तों नहीं है। उत्तराखंड की अगर बात की जाए तो 54.38 और वेस्ट बंगाल की अगर बात की जाए तो वेस्ट बंगाल में कट ऑफ रही है 49.08 रिजर्व लिस्ट के लिए, ठीक है। तो गाइज़ आप कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर ज़रूर शेयर कीजिएगा आरआरबी पीओ के फाइनल रिजल्ट का। और जो कैंडिडेट थोड़े से मार्क्स से रह गए हैं वो दोस्तों हताश नहीं हो बिल्कुल भी, उनका रिजर्व लिस्ट में भी आ सकता है। जो कैंडिडेट दोस्तों पॉइंट टू मार्क्स से पॉइंट टू फाइव मार्क्स से जो रह गए हैं वो दोस्तों यहाँ पर उनके होने के ज़्यादा चांसेस हैं। और जो थोड़े ज़्यादा मार्क्स है दोस्तों यहाँ पर रह गए हैं कट ऑफ से तो उनके भी चांसेस हैं दोस्तों। मैं ये नहीं कहूँगा, मैं आपको डीमोटिवेट नहीं करना चाहता हूँ, उनका भी चांसेस है, लेकिन जब रिजर्व लिस्ट आएगी तभी इसका कंफर्म कंफर्मेशन हम कर पाएंगे कि कौन से कैंडिडेट सेलेक्ट हुए हैं, ठीक है। तो आप अपना स्कोर कार्ड ज़रूर शेयर कीजिएगा दोस्तों जो रिजर्व लिस्ट के कैंडिडेट्स हैं। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, और अगर कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा, वहाँ पर आपको रिप्लाई ज़रूर मिलेगा, ठीक है। गाइज़ इसी तरह सपोर्ट करते रहिए, चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो गाइज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा। हैव अ नाइस डे दोस्तों।